हमारे सभी व्यूअर्स का Cricket Line Guru के YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले टेस्ट में पारी और 141 रनों की धमाकेदार जीत दर्ज करने के बाद रोहित शर्मा की कप्तानी में अब टीम इंडिया गुरुवार को त्रिनिदाद में शुरू हो रहे दूसरे टेस्ट को जीत दर्ज करके क्लीन स्वाइप करना जरूर चाहेगी। इस टेस्ट में इंडियन क्रिकेट टीम में कुछ बदलाव भी हमें देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, पहले मुकाबले में तो यशस्वी जायसवाल और ईशान किशन को मौका मिला था, लेकिन यहां पर अगर हम कप्तान रोहित शर्मा की बात पर गौर करें तो कुछ चेंजेस हमें देखने को मिल सकते हैं। कुछ खिलाड़ियों का डेब्यू भी हो सकता है, जिसके संकेत खुद कप्तान ने दिए थे पिछले मुकाबले में जीत दर्ज करने के बाद। भाई, रोहित ने कहा था कि टीम में कई ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने अभी तक टेस्ट नहीं खेला है और उन्हें मैदान पर उतारना बाकी है। अब दोस्तों, गौरतलब है कि भाई यहां पर ऋतुराज गायकवाड़ एशियन गेम्स में टीम इंडिया की कप्तानी करते नजर आएंगे। अब ऐसे में गायकवाड़ को चांस देना तो बनता है। दोस्तों, अगर हम लाइनअप की बात करें तो ओपनिंग में तो फिलहाल कोई जगह नजर नहीं आती, क्योंकि रोहित शर्मा के साथ यशस्वी जायसवाल पारी की शुरुआत करेंगे। ऐसे में मिडिल ऑर्डर में ऋतुराज गायकवाड़ को उतारा जा सकता है, उन्हें यूज किया जा सकता है। अगर गायकवाड़ को टीम में जगह मिलती है तो शुभमन गिल, विराट कोहली या अजिंक्य रहाणे में से किसी एक को बाहर बैठना होगा। अब दोस्तों, यहां पर आपके लिहाज से अगर ऋतुराज गायकवाड़ टीम में शामिल होते हैं तो ऐसा कौन सा खिलाड़ी होना चाहिए या होगा जो कि डग आउट में आपको बैठा नजर आएगा? जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, यहां पर एक बात और गौर करने की है। भाई, पहले टेस्ट में इंडियन स्पिनर्स के सामने विंडीज के बल्लेबाजों का संघर्ष हमें साफ तौर पर नजर आया था। अब चूंकि टीम में बदलाव देखने को हमें मिल सकते हैं तो ऐसे में अक्षर पटेल को Playing 11 में शामिल करने पर विचार किया जा सकता है। हालांकि टीम में अश्विन और जडेजा जैसे गेंदबाज मौजूद हैं, तो ऐसे में क्या अक्षर पटेल, जो कि गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी करने में भी निपुण है, उन्हें मौका दिया जा सकता है? और अगर अक्षर पटेल Playing 11 में आते हैं तो शार्दुल ठाकुर को बाहर बैठाया जा सकता है। कमेंट सेक्शन में दोस्तों अपनी राय जरूर दें कि आखिर इस Playing 11 में कौन से बदलाव हैं जो कि आपके लिहाज से हमें देखने को मिल सकते हैं।